अब चालू करते हैं तो ये चालू हो चुकी है और बीच में देखिए यहाँ पर अनाज अंदर जा रहा है। डोर ओपन करते हैं, ये देखिए आटा भी अच्छे से पीस दिया है और ये इसका ग्राइंडिंग व्हील भी अच्छे से घूम रहा है। डोर बंद करते हैं।
दोस्तों नमस्कार, आज हम रिपेयर करने वाले हैं, चेक करने वाले हैं घरेलू मिनी आटा चक्की। तो देखने में काफ़ी खूबसूरत है और देखने में लग भी नहीं रहा है कि ये आटा चक्की है। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल होने वाला है, तो वीडियो को लाइक अभी से कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए। मैं हूं आपका दोस्त भारत जांगिड़ और आप देख रहे हैं electricsolution. आइए दोस्तों शुरू करते हैं आटा चक्की की रिपेयरिंग।
तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो प्रोडक्ट के बारे में जान लेते हैं। तो ये देखिए एनर्जी रेटिंग इसकी three star power saving rating के साथ ये आती है। I S O brand है और सौ परसेंट फुल कॉपर वाइंडिंग की मोटर इसमें लगी हुई है। Micro active domestic flour mill, देखने में काफ़ी कमाल का कॉम्पैक्ट साइज है। फ्लोरेंस यहाँ पर लिखा हुआ है।
तो सबसे पहले तो इसमें चेक करेंगे फिजिकली। तो एक बार इसको ओपन करते हैं, ये खुल गया है, इसमें हम घुमा कर चेक कर लेंगे। तो ये देखिए इसका जो ग्राइंडिंग व्हील है ये तो बिल्कुल फर्स्ट क्लास घूम रहा है, जाम नहीं है। यहाँ से आप इसमें ये देखिए यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं बाजरी या गेहूँ। ये हम गेहूँ पर कर देते हैं इसको। इसका डोर बंद रखना पड़ेगा, उसके बाद ये चल पाएगी।
अब चलते हैं ऊपर की तरफ और टॉप वाला डोर खोल देते हैं। और यहाँ पर दोस्तों इसका मेन लीड है और ये देखिए टेस्टिंग के लिए गेहूं भी है डब्बे में। ये आ गया है टेस्टिंग का सीरीज का बोर्ड, प्लग हमने लगा दिया है और इसने गाना गाना स्टार्ट कर दिया है। सोचना क्या, जो भी होगा देखा जाएगा। कंटिन्यूटी तो तभी आएगी जब इसमें हम अनाज डालेंगे। जैसे ही सेंसर के सामने अनाज जाएगा तो इसमें कंटिन्यूटी आ जाएगी और ये इसका गाना बंद हो जाएगा और ये चलने के लिए तैयार हो जाएगी। पूरा भरने के बाद ही ऊपर तक जैसे ही अनाज आएगा कंटिन्यूटी आ चुकी है। बल्ब देखिए यहाँ पर ग्लो कर रहा है। जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे मशीन चल जाएगी। तो मशीन तो हमारी चल चुकी है, बाकी अनाज अंदर नहीं ले रही है। कस्टमर भी यही प्रॉब्लम बता रहा है, मोटर घूम रही है, अनाज अंदर नहीं जा रहा है, तो आटा भी नहीं पिस पाएगा। तो इसको हम फ्रंट का डोर ओपन करते हैं और यहाँ पर कटर ब्लेड को चेक करते हैं। तो ये देखिए घूम रहा है, बाकी अनाज बिल्कुल नहीं आ रहा है, आटा वगैरह कुछ भी नहीं पिस पाएगा यदि अनाज ही नहीं आएगा तो। तो चलिए इसको तो हमने बंद कर दिया है। यहाँ पर दोस्तों खुला चेक करने के लिए ये स्विच लगा हुआ है डोर वाला। तो ये देखिए जैसे ही पुश करेंगे मोटर हमारी चल गई है, लाइट ऑफ हो गई है। तो जैसे ही हम इसको छोड़ेंगे लाइट ऑन हो गई है और मोटर हमारी बंद हो चुकी है, बाकी घूम रही है। बाकी बहुत ही तेज़ ब्लेड है, हाथ भी आपको सेफ्टी से लगाना है इसमें। ये देखिए खुला भी चेक करते हैं तो इसको दबाते ही मोटर हमारी चल गई है और लाइट ऑफ हो गई है। तो मोटर तो फर्स्ट क्लास चल रही है, पूरा सिस्टम अच्छे से वर्क कर रहा है। फ्रंट का डोर बंद करते हैं, बाकी अनाज नहीं पीस रही है, अनाज अंदर नहीं जा रहा है। तो ये ऑफ करने के बाद में कंटिन्यूटी कंटिन्यू आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों चार स्क्रू हैं और ये जो बॉक्स है अनाज डालने वाला ये खुल गया है।
तो अब इसमें यहाँ पर दोस्तों ये देखिए सेंसर लगा हुआ है, तो इसको निकालेंगे तो कंटिन्यूटी बंद नहीं हुई है। और इधर एक सेंसर और लगा हुआ है, तो इसको दोस्तों ये देखिए टेढ़ा करते ही कंटिन्यूटी चली गई है। और जैसे ही इसको वापस से लगाएंगे तो यहाँ पर देखिए कंटिन्यूटी इसकी ये लगाने के बाद में कंटिन्यूटी आ गई है। तो सेंसर तो बिल्कुल प्रॉपर वर्क कर रहे हैं, मोटर चला रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों बाकी अनाज अंदर नहीं जा रहा है, तो सेंसर को हटा लेते हैं दोनों को। इसके बाद में हम चेक करेंगे तो इसका जो अनाज है इसको निकाल लेते हैं वापस डब्बे में। तो यहाँ पर कंटिन्यूटी इसलिए आ रही है, नीचे टच हो रहे हैं सेंसर, उसके सामने जैसे ही कुछ भी आएगा तो वो सेंसर वर्क करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ये यहाँ पर एक व्हील लगा हुआ है, ये जो अनाज अंदर पहुँचाता है। तो ये एक मोटर भी लगी हुई है, ये देखिए स्विंग मोटर है, जैसा कि हमारे कूलर में होता है ऑटो स्विंग के लिए, सेम वही मोटर लगा हुआ है। ये मोटर व्हील को घुमाता है और स्लो स्लो अनाज अंदर डालता है। तो इस मोटर को चेक करना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो प्लग को हमने निकाल दिया है टेस्टिंग बोर्ड से। अब यहाँ पर दोस्तों ये देखिए मोटर के वायर देख लेते हैं। तो यहाँ पर ज्वाइंट है ऊपर ही, तो ज्वाइंट से मोटर के वायर हमने हटा लिए हैं। यहाँ पर दो स्क्रू लगे हुए हैं, तो इस मोटर को यहाँ पर खोल लेते हैं, उसके बाद इसको चेक करेंगे। तो ये मोटर हमारी खुल चुकी है आराम से। तो ये देखिए यहाँ पर इसकी ये नॉब है, ये नॉब अंदर व्हील के अंदर डली हुई थी जो कि व्हील को घुमाती है। तो यहाँ पर दोस्तों मोटर को चलाकर चेक करेंगे सीरीज के अंदर। तो ये देखिए इस तरह से बिल्कुल भी इसमें कंटिन्यूटी वगैरह नहीं आ रही है, मोटर बिल्कुल भी नहीं चल रही है। तो मोटर ये डेड है, तो मोटर को तो हमें रिप्लेस करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों इसको तो डालते हैं इधर, और ये आ गया है हमारा नया मोटर। तो ये मोटर है बिल्कुल सेम वही मोटर है हमारे जो कूलर के अंदर होती है। तो ये देखिए यहाँ पर इसको टेस्टिंग कर लेते हैं। तो ये नॉब इसकी घूम रही है आराम से, फर्स्ट क्लास है, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए इसको यहाँ पर लगाकर सेट कर देते हैं। तो इस तरह से लगाएंगे इसको, नॉब को बिठा लेंगे, इसके बाद मोटर को घुमाएंगे। तो ये देखिए अनाज भी नीचे गिरता है जैसे ही हम घुमाते हैं इसको। तो दोनों स्क्रू इसके लगाकर यहाँ पर इसको पूरा टाइट कर देते हैं। अब यहाँ पर इसको एक बार चलाकर चेक करेंगे। तो नीचे हाथ लगा लिया है क्योंकि अनाज भी निकलेगा यदि मोटर चलेगी तो। ये देखिए अनाज इसमें थोड़ा ही है, तो ये यहाँ पर निकल चुका है सारा अनाज अंदर। ये देखिए व्हील भी घूम रहा है इसका, और कोई दिक्कत तो है नहीं इसमें। तो ये सारा अनाज बाहर आ चुका है। ऑफ कर दिया है हमने मोटर को, और कोई प्रॉब्लम मुझे लग नहीं रही है। तो इसके वायर ज्वाइंट कर देते हैं। तो ये दोनों वायर हमने ज्वाइंट कर दिए हैं, टेप अच्छे से करना है। तो ये जो सेंसर हैं दोनों लेफ्ट राइट कहीं पर भी इनको लगा सकते हैं। तो दोनों को सेंसर को यहाँ पर लगा देते हैं। तो दोनों सेंसर हमारे लग चुके हैं, काफ़ी इजी था। ये वायरिंग का ध्यान रखना है और पोर्ट को ऊपर से लगाकर पूरा नीचे की तरफ दबा देंगे ताकि अनाज बाहर ना गिरे। पोर्ट के चारों स्क्रू लगाकर टाइट कर देते हैं। उसके बाद में अनाज डालकर चलाकर चेक करेंगे। तो ये हमारा पोर्ट सेट हो चुका है। ये आ गया है टेस्टिंग बोर्ड हमारा, ये प्लग हमने लगा दिया है। तो जैसे ही अनाज डालेंगे कंटिन्यूटी आ जाएगी। ये देखिए अनाज हम डाल रहे हैं, पूरा अनाज ऊपर आते ही यहाँ पर कंटिन्यूटी आ चुकी है। ऑन करेंगे, ये ऑन हो चुका है। और ये देखिए यहाँ पर अनाज भी अंदर जाने लग गया है, बीच में से देख पा रहे हैं ये पूरा अनाज अंदर जा रहा है। ये देखिए व्हील बिल्कुल आराम आराम से अनाज अंदर ले रहा है, जैसे कि ज़्यादा अनाज नहीं जाएगा, बिल्कुल लिमिटेड तरीके से ही जाएगा अंदर की तरफ। तो ये देखिए पूरा जो अनाज है यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। ये देखिए अनाज ख़त्म होते ही ये ऑटोमेटिक ऑफ भी हो जाएगा क्योंकि सेंसर के सामने अनाज नहीं है। तो प्लग निकाल दिया है हमने। अब यहाँ पर डोर ओपन करते हैं और ये देखिए यहाँ पर आटा, तो ये आटा पीस दिया है। जाली मोटी लगी हुई है तो थोड़ा सा मोटा आटा है यहाँ पर। ये देखिए ये ग्राइंडिंग व्हील फर्स्ट क्लास घूम रहा है। मोटर का ढक्कन बंद करते हैं और इस सामने का डोर भी बंद करते हैं। मेन लीड को भी डाल देते हैं अंदर और ये जो अनाज है इसको भी रख देते हैं अंदर और टॉप वाला डोर भी बंद कर देते हैं। Thank you.
तो दोस्तों आपने देखा जो हमारी आटा चक्की थी बिल्कुल ठीक हो चुकी है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास तरीके से वर्क कर रही है, आटा भी पीस रही है। सिर्फ ये अनाज नहीं ले रही थी, उसका रीज़न था ये जो मोटर लगी हुई थी अनाज अंदर डालने वाली, ये मोटर ख़राब थी, हम हमने रिप्लेस कर दिया है, नया मोटर इसके अंदर लगा दिया है। आटा चक्की बिल्कुल प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है। दी गई जानकारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें चैनल पर लगातार ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।